हेलो नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ क्लीनिंग और Harpic से जुड़े कुछ tips शेयर करूंगी जो शायद आपको नहीं पता हो। अगर आज का वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आज का थंबनेल देखकर आप इस वीडियो में आ ही गए हैं तो मैं आपको पहले बता दूं कि हम लोगों में से काफ़ी सारे लोगों को Harpic को यूज़ करने का सही तरीका नहीं पता होता है। काफ़ी लोगों को ये लगता है कि हम Harpic का इस्तेमाल सिर्फ टॉयलेट क्लीनिंग के लिए ही इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप इससे बहुत सारी क्लीनिंग के काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वॉश बेसिन है वो काफ़ी ज़्यादा गंदा हो चुका है और जो ये टैप है ये भी बहुत ज़्यादा गंदा है। इस पर भी जो है हार्ड वाटर के जो दाग सब लग चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा जो है इसमें गंदगी जमा हो चुकी है। तो आज हम इस बेसिन को क्लीन करने वाले हैं Harpic की मदद से। लेकिन Harpic का इस्तेमाल करने से पहले आपको एक बात का ख़ास ध्यान देना है कि आपको डायरेक्ट उसका इस्तेमाल नहीं करना है। आप कोई भी चीज़ अगर साफ़ करने वाले हों तो उसको पहले पानी से अच्छे से आपको भिगो लेना है। डायरेक्ट हमें Harpic का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा जो है हार्ड केमिकल्स होते हैं। जो आप क्लीनिंग के लिए जो भी चीज़ आप इस्तेमाल करने वाले हैं ना वो जल्दी ख़राब हो जाएगी, क्योंकि डायरेक्ट हमें इसको इस्तेमाल नहीं करना होता है। हमेशा पहले आप पानी से उसको भिगो लीजिए, उसके बाद ही उसको अप्लाई करिए। तो यहाँ पर हर तरफ इस तरीके से आप Harpic इसमें डाल दीजिए। उसके बाद हमें ऐसे नहीं इसको छोड़ना है, हमें लेना है एक कोई भी पुराना टूथब्रश और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है हर तरफ, जहाँ जहाँ आपको लगता है इसमें गंदगी जमा हो रखी है वहाँ पर इस तरीके से उसको अच्छे से फैला लेना है। इसको हम साबुन से भी क्लीन कर सकते हैं, लेकिन उसमें आ, क्या होता है ना कि थोड़ा सा ज़्यादा समय भी लगता है, साथ ही साथ इतनी अच्छी क्लीनिंग उससे नहीं हो पाती है। तो इस तरीके से अगर हम Harpic से साफ़ करते हैं तो हमारा जो बेसिन है, टैप वगैरह है, बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो अब हमें इसको तुरंत ही साफ़ नहीं करना है, इसको छोड़ देना है कुछ देर के लिए, जिस में जिसके बीच में ये अच्छे से अपना काम कर लेगा, जितनी मैल जो होगी वो उसको कट कर देगा। तो अब हमें इसको क्लीन करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर अपने हाथों को डायरेक्ट इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर आपके पास कोई ग्लव्स है तो आप ग्लव्स पहन लीजिए, अगर आपके पास ग्लव्स नहीं है तो इस तरीके का एक कोई भी पॉलीथीन आप ले लीजिए और उसको हाथों पे पहन लीजिए और रबर बैंड से उसको अच्छे से टाइट कर लीजिए, जिससे आप जब क्लीनिंग करेंगे तो ये बिल्कुल भी हाथ से निकलेगा नहीं और जो Harpic के जो केमिकल्स हैं वो आपके हाथों पे टच नहीं होंगे, जिससे आपके हाथों को कोई भी तरह का नुकसान नहीं होगा। तो इसके बाद आपको लेना है एक स्पॉन्ज और स्पॉन्ज को थोड़ा सा आप पानी से भिगो लीजिए, उसके बाद इसको क्लीन करिए। स्पॉन्ज लेने से क्या एक होता है ना कि जो टैप वगैरह होते हैं ना, इस पर कोई किसी तरीके का स्क्रैच नहीं पड़ता है और साथ के साथ ये क्लीनिंग भी बहुत ही अच्छे से करता है।
अच्छा, एक बात का और आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होगा कि अगर आप Harpic से किसी भी चीज़ की क्लीनिंग करते हैं, जैसे ये वॉश बेसिन मैं साफ़ कर रही हूँ, तो आपको इसको ज़्यादा भी इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ हफ्ते में दो बार ही इसको इस्तेमाल करना है, वरना जो भी चीज़ आप इसे क्लीन करने वाले हैं ना वो ख़राब हो सकती हैं। इसलिए इसको ज़्यादा भी इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ हफ्ते में दो बार ही इसको इस्तेमाल करना है। और जब भी आप इस्तेमाल करें तो पानी से पहले इसको भिगो लीजिए, तभी आप Harpic उस पर अप्लाई करिएगा। तो इन दो बातों को आपको ख़ास ध्यान रखना है। तो इस तरीके से Harpic से हम सिर्फ जो बेसिन वगैरह होते हैं उनको ही साफ़ नहीं कर सकते हैं, या फिर टॉयलेट की जो सीट होती है उसको ही नहीं साफ़ कर सकते हैं। इससे हम जो बाथरूम की टाइल्स होती हैं उनको साफ़ कर सकते हैं, बाल्टी होती है उनको साफ़ कर सकते हैं, या कहीं पर अगर जंग लग गया है ना तो वो भी आप साफ़ करते हैं कर सकते हैं। साथ के साथ जो चांदी के जो चीज़ें होती हैं ना आप उनको भी क्लीन कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को क्लीन करने के लिए अलग से आपको आ, कोई भी क्लीनर लाने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ अगर आपके पास Harpic है ना, आप एक अलग से Harpic रखिए इन सारी चीज़ों को क्लीन करने के लिए, क्योंकि Harpic जो होता है ना वो क्लीनिंग का काम बहुत ही अच्छे से करता है, बहुत ही अच्छे से साफ़ कर देता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बेसिन जो है बहुत ही अच्छे से क्लीन हो चुका है, एकदम चमचमा सा गया है। आपको पास से दिखा देती हूँ, बहुत ही अच्छे से जो है जितने भी स्पॉट लगे हुए थे बेसिन पर, टैप पर, हार्ड वाटर के जो दाग थे वो सब अच्छे से क्लीन हो चुका है। तो इस तरीके से आप है ना Harpic को इस्तेमाल ज़रूर करिएगा और जो भी ये चीज़ें जो होती हैं ना गंदी हो जाती हैं उनको अच्छे से क्लीन करिएगा। एक चीज़ और यहाँ पर आपको बताऊंगी कि ये जो टैप होते हैं ना तो इन पर भी बहुत ज़्यादा जो है हार्ड वाटर के जो दाग लग जाते हैं ना, तो इसको हम कैसे बचा सकते हैं। जब भी आप बेसिन को क्लीन करते हैं तो टैप को भी हम क्लीन करते हैं, तो उसके बाद आपको ये काम करना है। जैसे हफ्ते में हम अगर दो बार बेसिन को Harpic से क्लीन कर रहे हैं ना, तो उसी वक्त आप ये काम कर लीजिए। आपको क्या करना है, एक सूती कपड़े से टैप को अच्छे से ड्राई कर लेना है, पोंछ लेना है। उसके बाद आपको एक टिश्यू पेपर या फिर एक सूती ही का कपड़ा ले लीजिए और उस पर कुछ बूंद जो है वो नारियल तेल के रख लीजिए। उसके बाद ये जो टैप है ना इस पर आप अप्लाई कर दीजिए। सिर्फ बेसिन के टैप पे नहीं, अगर आपके बाथरूम के टैप अगर आप क्लीन करते हैं या किचन में क्लीन करते हैं तो उन सब जगहों पर, उन हर टैप पर आप इस तरीके से नारियल तेल की एक कोटिंग कर दीजिए। उसके बाद जब भी आप इस पर पानी जैसे क्योंकि छिटका वगैरह जाता है ना, जब हम बेसिन में हाथ वगैरह वॉश करते हैं तो थोड़े से छिटके जाते हैं, तो इस पर बिल्कुल भी पानी जो है वो रुकेगा नहीं, फिसल जाएगा, जिसकी वजह से इस पर बिल्कुल भी दाग नहीं लगेगा। और दो तीन दिन के बाद इसका जैसे असर ख़त्म होता है तो आप फिर से क्लीन करेंगे ही, तो उस वक्त फिर से आप यही काम कर दीजिए, तो उससे आपके टैप में बिल्कुल भी जो हार्ड वाटर के दाग लगते हैं ना वो बिल्कुल नहीं लगेंगे। तो इस तरीके से आप Harpic का इस्तेमाल करके क्लीनिंग के काम कर सकते हैं। I hope आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। और आज का वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जिन्हें Harpic का यूज़ करने का सही तरीका नहीं पता होता है और वो जानते नहीं हैं। तो आज का ये छोटा सा वीडियो उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे एक लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा फैमिली और फ्रेंड्स में, और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ फिर एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। Good bye.